हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। फ्रेंड, ये redmi का note 8 Pro है जिसमें password Lock लग गया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं इसमें password Lock लग गया है। इसमें मैंने जो password Lock लगा के रखा था वह मैं भूल गया हूँ, और दूसरा कोई password Lock डाल के जब हम लोग इसे unlock करने की कोशिश करते हैं तो वो इनकरेक्ट password लिख के आता है। तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगा इसका password Lock कैसे unlock करते हैं। तो मेरी वीडियो को देखते रहिए एंड तक, लास्ट तक। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, इस फ़ोन को पावर ऑफ कर देंगे। तो पहले डिस्प्ले का लाइट जला लेंगे। अब पावर बटन को दबा के रखे रहेंगे। अब यहाँ पर पावर ऑफ करने का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर टैप करेंगे। उसके बाद यहाँ टैप टू पावर ऑफ पे टैप करेंगे और इस फ़ोन को ऑफ कर लेंगे। ठीक है, अब हमारा फ़ोन ऑफ हो चुका है। अब हम लोग को यहाँ पर क्या करना है, ध्यान से देखिए। फ़ोन के इस साइड में देखिए, सबसे ऊपर में वॉल्यूम अप बटन है, उसके नीचे वॉल्यूम डाउन बटन है और सबसे नीचे पावर बटन है। तो हम लोग को क्या करना है, वॉल्यूम अप बटन को दबा के रखना है, उसके बाद जाके पावर बटन को दबाना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो वॉल्यूम अप बटन को हम लोग दबा दिए और उसके बाद जाके पावर बटन को दबा दिए। इसी तरह दबाए रखेंगे। जैसे यहाँ पर redmi लिख के आएगा, पावर बटन छोड़ देंगे। तो यहाँ पर थोड़ा समय लग रहा है, हम लोग वेट करेंगे। थोड़ी देर में यहाँ पर redmi लिख के आएगा तो हम लोग पावर बटन को सबसे पहले छोड़ देंगे। तो यहाँ पर थोड़ा समय लग रहा है, वेट करेंगे। आ गया redmi लिख के, अब पावर बटन छोड़ दिए। और जैसे यहाँ पर ऑप्शंस आ जाएगा तो वॉल्यूम अप बटन को भी छोड़ देंगे। आ गया, वॉल्यूम अप बटन को भी छोड़ दिए। अब यहाँ आपके डिस्प्ले पे इस तरह से दिखाने लगेगा। यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर में लिखा हुआ है मेन मेनू, यहाँ पहला नंबर में लिखा है रिबूट, सेकंड में लिखा है वाइप डाटा। तो हम लोग को वाइप डाटा पे आना है। तो वॉल्यूम डाउन बटन दबा के वाइप डाटा पे आ जाएंगे। आ गए वाइप डाटा पे। अब हम लोग इसी पे रहना है और पावर बटन दबा देना है। तो सबसे नीचे पावर बटन है, दबा दिए। अब यहाँ देखिए सबसे ऊपर में लिखा है वाइप डाटा, यहाँ पहला नंबर में लिखा है बैक टू मेन मेनू और लास्ट में लिखा है वाइप ऑल डाटा। तो हम लोग को वाइप ऑल डाटा पे आना है। तो वॉल्यूम डाउन बटन से वाइप ऑल डाटा पे आ जाएंगे। आ गए वाइप ऑल डाटा पे। अब हम लोग इसी पे रहना है और पावर बटन दबा देना है। चलिए सबसे नीचे पावर बटन है, दबा देते हैं। तो यहाँ सबसे ऊपर में लिख के आएगा confirm wipe off all data. यहाँ पहला नंबर में लिखा हुआ है कैंसिल, लास्ट में लिखा है कंफर्म। तो हम लोग को कंफर्म पे आ जाना है। तो वॉल्यूम डाउन बटन दबा के कंफर्म पे आ जाएंगे। आ गए कंफर्म पे। अब हम लोग इसी पे रहना है और पावर बटन दबा देना है। चलिए पावर बटन दबा देते हैं। जैसे पावर बटन दबाएंगे हमारा फ़ोन जो है वाइप डाटा factory reset हो जाएगा। देखिए हो चुका है, यहाँ लिखा चुका है डाटा वाइप्ड सक्सेसफुली। अब यहाँ लिखा हुआ है बैक टू मेन मेनू, तो हम लोग को पावर बटन दबा के बैक आ जाना है। चलिए पावर बटन दबा देते हैं। अब हम लोग मेन मेनू में आ चुके हैं। यहाँ सबसे पहला नंबर में लिखा है रिबूट, तो हम लोग को रिबूट पे ही रहना है और पावर बटन दबा देना है। चलिए पावर बटन दबा देते हैं।
तो यहाँ ऊपर में लिखेगा रिबूट। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहला नंबर में लिखा है रिबूट टू सिस्टम, लास्ट में लिखा हुआ है बैक टू मेन मेनू। तो हम लोग को रिबूट टू सिस्टम पे ही रहना है और पावर बटन दबा देना है। चलिए पावर बटन दबा देते हैं। जैसे पावर बटन दबाएंगे हमारा फ़ोन जो है रिबूट मोड में चले जाएगा। तो यहाँ पर आपको छः सात मिनट लग सकते हैं। तो जब तक हमारा फ़ोन खुद ब खुद स्टार्ट ना हो जाए तब तक हम लोग को वेट करना है। तो फ्रेंड आपको मेरा वीडियो देखने में कैसा लग रहा है कमेंट्स में टाइप करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक कर दे और दूसरों को शेयर भी करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं ऐसे नए वीडियो लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन जो आपको सबसे पहले मिल जाए। फ्रेंड ये hard reset प्रोसेस है। Hard reset कंप्लीट हो जाने के बाद अगर आप गूगल अकाउंट lock में फंस जाते हैं, मतलब एफ आर पी lock में फंस जाते हैं, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। उस पर भी मैंने एक वीडियो बना दिया है, उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आप वहाँ पे जाए, वीडियो के लिंक पे क्लिक करें और वीडियो को देख के अपने फ़ोन का एफ आर पी lock भी बाईपास करें। तो अब हमारा मोबाइल थोड़ी देर के बाद इसी तरह से खुलने लगेगा। ठीक है, मैं अपने वीडियो थोड़ा सा फास्ट कर दिया था इसीलिए जल्दी खुल गया। अब हम लोग यहाँ स्टार्ट पे टैप करेंगे और स्टेप बाय स्टेप जाके अपने फ़ोन को सेटअप करके चला सकते हैं। गूगल अकाउंट lock में अगर फंस जाएंगे तो डिस्क्रिप्शन में जाके वीडियो को देख लीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों, गुड डे।